इन लोगों के अकॉर्डिंग क्या है सॉइल की डेफिनेशन कि अर्थ के ऊपर जो भी लेयर, लूज लेयर है, लूज सरफेस है, जहाँ पे प्लांट्स होते हैं या फिर प्लांट्स की रूट्स होती हैं, उसे इन लोगों ने सॉइल नाम दिया है। Hello friends, this is Ravi Kashyap and you are watching Train Your Brain. तो आज का लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ soil mechanics की lecture series. आज हमारा लेक्चर नंबर वन होगा जिसमें आज के हमारे टॉपिक्स होंगे। सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शन ऑफ soil mechanics का दूंगा, उसके बाद में सॉइल की डेफिनेशन देखेंगे और उसके बाद में फॉर्मेशन ऑफ सॉइल या फिर ओरिजिन ऑफ सॉइल। तो दोस्तों, जो यहाँ पे आज जितना भी मैं कराऊंगा इसका जो रेफरेंस है, मैंने दो बुक से रेफरेंस लिया है, पहला गोपाल रंजन और दूसरा के आर अरोरा। इसके अलावा मेडी जी के नोट्स से और जो उसकी थ्योरी बुक्स है वहाँ से भी इसका रेफरेंस लिया हुआ है। तो जितना भी आज का जो कंटेंट होगा इसमें जितना भी बताऊंगा वो सारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी beneficial होगा और सफिशिएंट होगा। आप अगर कोई भी competitive exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर आप अगर semester exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो दोनों के लिए काफ़ी ज़्यादा beneficial होगा। तो competitive exam में आप चाहे ए एग्ज़ाम का हो या फिर जेई लेवल का हो, तो दोनों लेवल के लिए सफिशिएंट होगा। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करने वाला हूँ। तो अगर किसी को soil mechanics की ए बी सी डी भी नहीं आती तो उनके लिए भी काफ़ी beneficial होगा। तो अगर आपको पहले से ही कॉन्सेप्ट थोड़े बहुत क्लियर हैं तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ पे बिल्कुल ही बेसिक से स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, बिल्कुल एंड तक देखना, क्योंकि आपके जो कंसेप्ट हैं बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे आज इस वीडियो में। So without wasting the time let's start the video. तो जैसे कि मैं पता है कि soil mechanics की अगर बात करें तो उससे पहले हम बात करेंगे सॉइल की, कि सॉइल क्या होती है, सॉइल का फॉर्मेशन क्या होता है, सॉइल होती क्या मतलब। तो यहाँ पे देखिए कई सारे जो डेफिनेशंस हैं डिफरेंट हैं according to point of view different person के, कि अलग अलग पर्सन हैं उनके अकॉर्डिंग अलग अलग डेफिनेशन है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो फार्मर्स की, जो फार्मर होते हैं जिन्हें मैं एग्रीकल्चरिस्ट भी बोल सकता हूँ, तो एग्रीकल्चरिस्ट के अकॉर्डिंग या फिर जियोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग, इन लोगों के अकॉर्डिंग जो सॉइल होती है, सॉइल का मतलब होता है कि जो हमारे पास एक टॉप लेयर है, सपोज ये मेरे पास अर्थ है इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे अर्थ है, टॉप सरफेस है, इस अर्थ के ऊपर ये जो भी लूज सॉइल है, इस लूज सॉइल जहाँ पे हमारे प्लांट होंगे, ठीक है, यहाँ पे जो भी प्लांट हैं, तो इस लेयर को क्या बोलते हैं, सॉइल। ये किसके अकॉर्डिंग है, एग्रीकल्चरिस्ट और जियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट, इन लोगों के अकॉर्डिंग क्या है सॉइल की डेफिनेशन कि अर्थ के ऊपर जो भी लेयर, लूज लेयर है, लूज सरफेस है, जहाँ पे प्लांट्स होते हैं या फिर प्लांट्स की रूट्स होती हैं, उसे इन लोगों ने सॉइल नाम दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू ए एग्रीकल्चरिस्ट या फिर geologist, soil means the top layer of the earth which is responsible for supporting life plant. लेकिन अब अगर मैं बात करूँ अकॉर्डिंग टू सिविल इंजीनियर, देखिए सिविल इंजीनियर क्या कहता है कि हमारे पास जो भी अर्थ है, ये एक अर्थ है, तो अर्थ के ऊपर जितनी भी अनकंसोलिडेटेड, अनकंसोलिडेटेड जो भी अर्थ सरफेस है, जो कि बेड रॉक के ऊपर है, बेड रॉक मतलब यहाँ पे सपोज मेरे पास रॉक्स हैं, ठीक है, रॉक्स का ये सरफेस है, तो रॉक के ऊपर जितना भी पोर्शन होगा, इस पूरे पोर्शन को इन्होंने क्या नाम दिया है, सॉइल, ठीक है।
सॉइल ये कैसी होगी? अनकंसोलिडेटेड, अनकंसोलिडेटेड मतलब कि रॉक बेड के ऊपर जितना भी सरफेस होगी, अर्थ सरफेस जितनी भी होगी, उसे इन्होंने सॉइल नाम दिया। इससे पहले जो एग्रीकल्चरिस्ट या फिर जियोलॉजिस्ट होते हैं उन्होंने क्या कहा कि जहाँ पे केवल प्लांट की रूट्स या फिर प्लांट होंगे उसे सॉइल बोलेंगे। बट सिविल इंजीनियर क्या कहते हैं, जो भी रॉक रॉक बेड है उसके ऊपर जितनी भी अर्थ सरफेस होगी उसे सॉइल कहेंगे। ठीक है, अनकंसोलिडेटेड और कंसोलिडेटेड क्या होता है? देखिए आपने सुना होगा कॉम्पैक्शन। कॉम्पैक्शन में क्या होता है कि हम जो भी हमारे पास मटेरियल है उसको कॉम्पैक्ट करते हैं या फिर एक से इकट्ठा करते हैं। ठीक है, कॉम्पैक्शन जो कि आर्टिफिशियल होता है, हैमर हो गए, वाइब्रेटर, इनकी इनकी हेल्प से क्या करते हैं, कॉम्पैक्शन करते हैं। वही कंसोलिडेशन क्या होता है? कंसोलिडेशन एक नेचुरल प्रोसेस होता है, एक नेचुरल। देखिए कंसोलिडेशन का इसका चैप्टर जो अलग से होगा उसमें इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी बस आप इतना जान लो कि कंसोलिडेशन में क्या होता है, एक तरह से कॉम्पैक्शन का ये नेचुरल फॉर्म होता है जिसमें एयर और वाटर क्या करते हैं, निकलते हैं सॉइल से, रिपेल करते हैं, एयर और वाटर बाहर निकल जाते हैं, उसे कंसोलिडेशन बोलते हैं। तो जितनी भी अनकंसोलिडेटेड मतलब अनसेटल्ड, एक कॉम्पैक्टेड होती है, विदाउट कॉम्पैक्टेड जो भी अर्थ सरफेस होगी वो हमारी किस में आएगी, सॉइल की कैटेगरी में आएगी। ठीक है, ये तो हो गया सिविल इंजीनियर के कंसेप्ट से। अब इसके बाद क्या होता है, एक पर्सन है डॉक्टर कार्ल तरजागी। ठीक है, डॉक्टर कार्ल तरजागी, इन्हें क्या बोलते हैं, फादर ऑफ soil mechanics बोलते हैं। डॉक्टर कार्ल तरजागी इन्हें फादर ऑफ soil mechanics बोलते हैं क्योंकि इन्होंने 1925 में एक बुक लॉन्च की थी एड बाउ मैकेनिक्स, जो कि बेस्ड थी soil mechanics पे। ये पहली बुक थी जो कि soil mechanics पे बेस्ड लॉन्च हुई थी, इसीलिए इन्हें फादर ऑफ soil mechanics बोलते हैं। ठीक है, कार्ल तरजागी, इनका नाम याद रखिए। तो इन्होंने सॉइल की जो डेफिनेशन दी वो क्या थी, देखिए इन्होंने डेफिनेशन दी कि soil is defined as an unconsolidated material composed of solid particles produced by the disintegration of rocks. मतलब रॉक्स के डिसइंटीग्रेशन से जो भी सॉलिड पार्टिकल्स निकलेंगे और वो कैसे होंगे, अनकंसोलिडेटेड होंगे, उन्हें हम क्या बोलेंगे, सॉइल बोलेंगे। तो ये किसके अकॉर्डिंग है, कार्ल तरजागी। यही ऑफिशियल डेफिनेशन है। आप अगर आपको याद रखनी है तो इस डेफिनेशन को आप याद रखिए। ये ऊपर वाली जितनी थी वो मैंने जनरल नॉलेज के लिए आपको बताई है। तो यहाँ तक हमें डेफिनेशन कवर हुई है। अब बात करेंगे soil mechanics की। देखिए soil mechanics क्या होती है, तो soil mechanics पहले डेफिनेशन देखेंगे। Soil mechanics is the branch of civil engineering that concerned the application of the principles of mechanics, hydraulics and chemistry to engineering problems. ठीक है, soil mechanics एक ऐसी ब्रांच है सिविल इंजीनियरिंग की जिसमें हम एप्लीकेशन करते हैं किसका, मैकेनिक्स का, हाइड्रोलिक्स और केमिस्ट्री, किसमें यूज करते हैं, इंजीनियरिंग प्रॉब्लम्स में, उसे बोलते हैं soil mechanics. अब इसके बाद एक टर्म आता है सॉइल इंजीनियरिंग। ठीक है, सॉइल इंजीनियरिंग, इसके अंदर क्या होता है, soil mechanics प्लस जियोलॉजी। तो ये टर्म आप याद रखिए कि अगर आपसे कोई पूछता है कि सॉइल इंजीनियरिंग का क्या मतलब होता है, इस सॉइल इंजीनियरिंग का मतलब होता है soil mechanics प्लस जियोलॉजी, एक कंबाइंड फॉर्म होती है soil mechanics और जियोलॉजी की। इसके अलावा एक टर्म आता है रॉक मैकेनिक्स, ठीक है, रॉक मैकेनिक्स। जैसे हमें पता है soil mechanics में हम सॉइल की स्टडी करते हैं, तो वैसे ही रॉक मैकेनिक्स में हम किसकी स्टडी करेंगे, रॉक्स की, ठीक है। अब क्या होता है कि अगर मैं इन दोनों टर्म को एक साथ कर दूं, सॉइल इंजीनियरिंग और रॉक मैकेनिक्स को, तो मेरा बनेगा जियोटेक, geotech engineering, ठीक है, geotech engineering. वैसे ही geotech engineering काफ़ी ब्रॉड वर्ड है, काफ़ी ब्रॉड वर्ड है, ठीक है, काफ़ी बड़ा वर्ड है, इसके अंदर काफ़ी सारी जो सब्जेक्ट्स हैं, टॉपिक्स आ जाते हैं। लेकिन हमारे जो काम के, हमारे जो काम के वो हैं केवल soil mechanics. हम केवल पढ़ेंगे soil mechanics, जिसके अंदर आपकी soil mechanics प्लस फाउंडेशन आएगी। बस ये मैंने एक जनरल नॉलेज के लिए आपको बता दिया कि रॉक मैकेनिक्स क्या होता है या फिर सॉइल इंजीनियरिंग क्या होती है। तो यहाँ पे सॉइल की definition हो गई है, इसके अलावा soil mechanics क्या होगा वो भी बता दिया है। अब देखिए बात करेंगे ओरिजिन या फिर formation of soil की। तो जो भी सॉइल के फॉर्मेशन होता है वो उसको वो कैसे होता है, यहाँ पे देखिए, पहले यहाँ पे देखेंगे soils are formed by weathering of rocks due to mechanical disintegration और केमिकल डिकम्पोजिशन। या तो मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन हो गया या फिर केमिकल डिकम्पोजिशन होगा। अभी दोनों वर्ड क्या होते हैं, कैसे होता है, देखिए पहले मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे पिक में, यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एक रॉक दी हुई है, ठीक है, यहाँ पे रॉक है। अब रॉक पे क्या होगा कि इसके ऊपर एटमॉस्फेयर है, यहाँ पे ऊपर क्या होगा, एटमॉस्फेयर होगा। तो एटमॉस्फेयर से क्या होगा, रॉक में वेदरिंग होगी। जैसे कि आपने घरों में देखा होगा कि आयरन की रॉड वगैरह कुछ आयरन पड़ा होता है छतों पे, तो कुछ दिनों बाद उसमें रस्टिंग हो जाती है, वो होती है ऑक्सीडेशन की वजह से रस्टिंग होती है, उसी को हम वेदरिंग भी कह सकते हैं। तो उसी तरह से रॉक्स की भी वेदरिंग होती है। एटमॉस्फेयर में काफ़ी गैसेस होती हैं या फिर दूसरे मिनरल्स होते हैं जिनसे रिएक्शन करके वहाँ पे उन वेदरिंग होती है। तो यहाँ पे दो तरह के होते हैं, फिजिकल होता है, दूसरा केमिकल होता है। तो यहाँ पे अगर डिटेल में देखें कि जो ओरिजिन या फॉर्मेशन होता है वो एक साइकिल होती है, जियोलॉजिकल साइकिल होती है, जिसमें सबसे पहले हमारी होती है वेदरिंग, उसके बाद में ट्रांसपोर्टेशन होता है, उसके बाद में डिपोजिशन होता है, फिर अपहेवल होता है। तो इसको यहाँ पे डिटेल में देखते हैं कि देखिए सपोज मेरे पास एक ये रॉक है, ठीक है, इस तरह से एक रॉक है, ये कोई रॉक है, यहाँ पे क्या होगा, कुछ पार्टिकल्स होंगे टूट के नीचे की तरफ गिरेंगे, यहाँ पे आए, यहाँ से ये ट्रांसपोर्ट होंगे, किसकी वजह से, रनिंग वाटर या फिर आइस के जो ऊपर से ग्लेशियर्स होते हैं मेल्ट होते हैं, वहाँ से आइस नीचे आएगी, उसके साथ ही पार्टिकल यहाँ पे ट्रांसपोर्ट होकर इस तरफ आएंगे। पहले पार्टिकल आए, उसके बाद और आएंगे और आएंगे, इस तरह से यहाँ पे एक अपहेवल होगा, मतलब यहाँ का इसका जो वॉल्यूम होगा इंक्रीज होता चला जाएगा, जिसे बोलते हैं अपहेवल। यानी कहने का मतलब पहले एक रॉक थी, इस तरह से यहाँ पे दूसरी रॉक बनने लगी। तो ये एक तरह से देखा जाए साइक्लिक प्रोसेस हो जाता है। आप इस वाली पिक में यहाँ देख सकते हैं।
देखिए यहाँ पे है, सबसे पहले वेदरिंग होगी, वहाँ से ट्रांसपोर्टेशन होगा, फिर डिपोजिशन होगा, उसके बाद अपहेवल होगा, ठीक है। एक बार क्या होगा, चट्टान बनेगी जो भी होगी, जो रॉक्स है या फिर चट्टान है, वहाँ से उसकी वेदरिंग होगी, जहाँ से ट्रांसपोर्टेशन होगा, फिर डिपोजिशन होगा, दूसरी जगह जाके जो भी पार्टिकल्स होंगे सेटल होने लगेंगे, वहाँ पे कुछ ज़्यादा सेटल होंगे तो वहाँ से फिर दूसरी चट्टान बनना शुरू हो जाएगी, जिसे अपहेवल बोलते हैं। अब इसके अलावा एक और मैं एग्जाम्पल बता सकता हूँ। देखिए सपोज मेरे पास पहले क्या एक फ्लैट सरफेस है, ठीक है, एक फ्लैट सरफेस है, यहाँ पे क्या होता है, वोल्केनो एरप्शन होता है, वोल्केनो एरप्शन होता है, जिसमें क्या निकलेगा, लावा। अब लावा आके यहाँ पे ऐसे करके ऊपर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद फिर से यहाँ पे दूसरा वोल्केनो आया, तो इस तरह से फिर से लावा यहाँ पे आ जाएगा। तो काफ़ी टाइम बाद क्या होगा, यहाँ पे एक बड़ी सी चट्टान बन जाएगी या फिर हिल टाइप की बन जाएगी, ठीक है। अब उसका क्या होगा, वेदरिंग होगी। वेदरिंग में क्या होगा, जो पार्टिकल्स होंगे वो एनवायरनमेंट से रिएक्शन करेंगे या फिर रनिंग वाटर के थ्रू पार्टिकल टूट के नीचे की तरफ आएंगे, ठीक है। तो वही सेम प्रोसेस है, यहाँ से ट्रांसपोर्टेशन, यहाँ से ट्रांसपोर्टेशन होगा और ये पार्टिकल यहाँ पे आके इकट्ठे हो जाएंगे और धीमे धीमे यहाँ पे अपहेवल होने लगेगा, फिर दूसरी चट्टान बनने लगेगी। तो इस पूरे प्रोसेस को, तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है ये एक साइक्लिक प्रोसेस होता है, ठीक है। अब देखेंगे कि जो फिजिकल और जो केमिकल डिकम्पोजिशन होते हैं, ठीक है, फिजिकल या फिर बोले मैकेनिकल, ये जो केमिकल जो जितने भी डिसइंटीग्रेशन होते हैं या फिर डिकम्पोजिशन होते हैं उसके टाइप्स देखेंगे। सबसे पहले होता है हमारा फिजिकल की बात करेंगे। अगर फिजिकल में होता है टेम्परेचर चेंजेस। देखिए टेम्परेचर का कैसे इफेक्ट पड़ता है। सपोज हमारे पास ये रॉक है, एक रॉक है, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे अलग-अलग मिनरल्स होंगे, ठीक है, अलग-अलग इसमें डिफरेंट रॉक्स भी हो सकती है इसके अंदर। अब एक रॉक की जो थर्मल एक्सपेंशन होगा, अल्फा की वैल्यू, थर्मल एक्सपेंशन आपने शायद सौ में पढ़ा होगा, तो थर्मल एक्सपेंशन की जो वैल्यू एक रॉक के लिए डिफरेंट होगी, दूसरी रॉक के लिए डिफरेंट होगी, ठीक है, अल्फा वन अल्फा टू। अब क्या होगा कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो हो सकता है जिसकी थर्मल एक्सपेंशन की वैल्यू ज़्यादा हो उसमें ज़्यादा चेंजेस आएंगे, एक्सपेंशन होगा, दूसरे में कम होगा। जब दोनों में डिफरेंट एक्सपेंशन होगा तो बीच में क्रैक्स आएंगे, क्रैक्स आएंगे। एक टाइम क्या होगा कि ये जितनी रॉक्स हैं लूज हो जाएंगी, लूज लूज होके ये बाहर गिरने लगेंगी। तो इसे हम क्या बोलेंगे, फिजिकल डिसइंटीग्रेशन। अब दूसरा आता है वेजिंग एक्शन ऑफ आइस। देखिए वेजिंग एक्शन ऑफ आइस क्या होता है कि मेरे पास इस तरह से रॉक है, रॉक मटेरियल है, यहाँ पे छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, इन पार्टिकल्स के बीच में क्या है, कुछ वॉइड्स हैं, ठीक है। यहाँ पे जो वॉइड्स हैं, इन वॉइड्स में क्या होगा, वाटर होगा, इसके अंदर होगा वाटर। अब जैसे टेम्परेचर हमारा लो होगा, कम होगा टेम्परेचर, सपोज जीरो डिग्री या फिर उससे नीचे जाता है, तो ये वाटर क्या करेगा, आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए कि जो आइस होती है उसकी डेंसिटी कम होती है वाटर से, मतलब डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है। तो मास अपॉन वॉल्यूम होता है, तो आइस का वॉल्यूम ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू वाटर से, ठीक है। जब इसका वॉल्यूम ज़्यादा होगा आइस का, तो यहाँ पे क्या करेगा, पहले वॉल्यूम कम था, अब वॉल्यूम ज़्यादा हो गया आइस का, तो यहाँ पे कुछ स्ट्रेसेस जनरेट होंगी, इन पार्टिकल्स में स्ट्रेसेस जनरेट होंगी इस तरह से।
अब जब स्ट्रेसेस जनरेट होंगे तो यहाँ पे क्रैक्स आ जाएंगे, जब क्रैक्स आएंगे तो इनके पार्टिकल टूट के नीचे गिरने लगेंगे, तो इससे क्या होगा, डिसइंटीग्रेशन होगा। तो ये तो हो गया हमारा वेजिंग एक्शन ऑफ आइस। इसके बाद में आता है spreading of roots of plant. तो इसको आप इमेजिन कर सकते हैं कि कहीं पे कोई रॉक है, उसके वहाँ पे प्लांट्स हैं साइड में, तो वहाँ से प्लांट्स क्या हो गए, नीचे नीचे रूट्स आके उसको डिसइंटीग्रेट करेंगे या फिर इसे तोड़ देंगे अंदर ही अंदर, तो वहाँ से फिजिकल डिसइंटीग्रेशन हो सकता है। इसके बाद में एब्रेजन, देखिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट है एब्रेजन। ये कैसे होगा, ग्रेविटी, रनिंग वाटर और विंड की वजह से। जो भी अभी पहले मैंने बताया था कि ये मेरे पास रॉक है, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ आपको पता है, माउंटेन के ऊपर जो रिवर्स होती है वहाँ से निकलती है। रिवर्स क्या करेंगी, बड़ी बड़ी चट्टानें होती हैं उन्हें तोड़ के अपने साथ लेके आ जाती हैं। ये जो बड़ी बड़ी चट्टानें ये जैसे जैसे साथ में जाएंगी वैसे वैसे इनके पार्टिकल्स छोटे होते चले जाएंगे, छोटे छोटे होते चले जाएंगे, वहाँ पे एक टाइम पे जाके एक जगह इकट्ठे होने लगेंगे, ठीक है। जहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे तो उसी को वहीं पे ये सॉइल में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये तो हो गया हमारा रनिंग वाटर। इसी तरह से सेम फिनोमेना होता है आइस के लिए। जो ग्लेशियर्स होते हैं, जब ग्लेशियर मेल्ट होंगे तो वो मेल्ट होकर साथ में अपने क्या करेंगे, रॉक्स पार्टिकल को साथ में लेके जाएंगे और फाइनली जाके क्या करेंगे, सॉइल में कन्वर्ट कर देंगे। अब इसके बाद विंड होता है, विंड में भी सेम प्रोसेस होगा। सपोज छोटे छोटे पार्टिकल्स यहाँ पे हैं तो विंड के साथ में ये ट्रेवल करते हुए आगे निकल जाएंगे। अब देखिए एक टर्म आता है कि जो हमारे पास सपोज ये इनिशियल रॉक थी, इसी रॉक के ऊपर जब एक इसका जो डिसइंटीग्रेशन होगा, यहाँ पे जो आके पार्टिकल सेटल हो जाएंगे, यानी कि जो सॉइल पेरेंट रॉक के ऊपर बनती है, जो इनिशियल रॉक थी उसके ऊपर आके जो सॉइल होगी यहाँ पे इकट्ठी हो रही, तो उसे बोलते हैं रेसिडुअल सॉइल, रेसिडुअल सॉइल या फिर सेडिमेंट्री रॉक बोलते हैं उसे, सेडिमेंट्री रॉक भी बोल, सेडिमेंट्री सॉइल भी, सेडिमेंट्री सॉइल भी बोलते हैं उसे, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है कि जो सॉइल यहाँ से ट्रांसपोर्ट होके आगे की तरफ जा रही है, जो मतलब कि एक नई रॉक के ऊपर या फिर नए सरफेस के ऊपर जो जाके, या फिर एक नए सरफेस के ऊपर जो स्टे कर रही है, ठीक है, जो सॉइल एक नए सरफेस पे जा रही है, जो सॉइल के पार्टिकल्स एक नए सरफेस पे जा रहे हैं, उसे बोलते हैं हम ट्रांसपोर्टेड सॉइल। ट्रांसपोर्टेड सॉइल जो ट्रांसपोर्ट होके दूसरे प्लेस पे जा रही है उसे बोलेंगे ट्रांसपोर्टेड सॉइल। तो जितने भी इंजीनियर्स होते हैं वो प्रेफर करते हैं ट्रांसपोर्टेड सॉइल को, क्योंकि जो उनके केमिकल चेंजेस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आते हैं सॉइल में, किसमें, ट्रांसपोर्टेड में। जो क्योंकि जो इंजीनियरिंग प्रॉपर्टीज होती हैं वो ट्रांसपोर्टेड सॉइल की बिल्कुल डिफरेंट हो जाती हैं कौन से पेरेंट, जो पेरेंट सॉइल से। तो इसीलिए जो इंजीनियर्स होते हैं मेनली प्रेफर करते हैं ट्रांसपोर्टेड सॉइल को। तो यहाँ पे हमने देख लिए हैं फिजिकल डिसइंटीग्रेशन को देख लिया, इसके बाद देखेंगे केमिकल डिकम्पोजिशन को। इसमें पहला आता है hydration, carbonation, oxidation, solution, hydrolysis. वैसे ये डिटेल में याद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बस आपको इतना पता होना चाहिए कि फिजिकल में कितने आते हैं और केमिकल में कितने आते हैं। तो बस मैं आपको नॉलेज के लिए बता दे रहा हूँ कि हाइड्रेशन में क्या होता है, जो हमारी रॉक होती है वो रिएक्शन करती है वाटर के साथ। जब वाटर के साथ रिएक्शन होगी तो वहाँ पे कुछ केमिकल चेंजेस आते हैं जिससे रॉक्स का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद आता है कार्बोनेशन। कार्बोनेशन में क्या होता है कि जो रॉक होती है वो रिएक्शन करती है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में, तो वहाँ से बनता है कार्बोनिक एसिड, तो जिससे कार्बोनिक एसिड क्या करता है, केमिकल चेंजेस कर देगा, वहाँ से सॉइल का फॉर्मेशन हो जाएगा। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, ऑक्सीडेशन में जो सॉइल होगी वो ऑक्सी जो क्या ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करेगी। ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने के बाद उसमें केमिकल चेंजेस आएंगे जो वहाँ से रॉक बनेगी। उसके बाद सॉल्यूशन क्या होता है कि कुछ रॉक्स होती हैं जो कि अगर मैं वाटर में उन्हें मिक्स करूँ तो वहाँ से वो क्या होता है, डिजॉल्व हो जाते हैं, तो वहाँ से रॉक्स का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद में आता है हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस में क्या होता है कि जो हमारे हाइड्रोजन जो वाटर होगा वो कन्वर्ट हो जाता है H प्लस और ओ एच माइनस आयंस में। जो मेरे पास वाटर होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा H प्लस और ओ एच माइनस आयंस में, ठीक है। अभी जो H प्लस है, ये जो कैटाइन है, ये क्या करेगा, रिएक्शन करेगा जाके कुछ दूसरे आयंस के साथ में। कुछ डिफरेंट आयंस होंगे लाइक कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया या फिर पोटेशियम हो गया, इनके साथ में जाके रिएक्शन करेगा और एक नया कंपाउंड बनाएगा। जो भी नया कंपाउंड बनेगा वो क्या करेगा, सॉइल का फॉर्मेशन करेगा इसके अंदर। तो यहाँ पे हमने फिजिकल भी देख लिया और केमिकल भी देख लिया। इसके बाद में एक बार फिर से रिवीजन करते हैं कि सबसे पहले हमने देखा था soil mechanics की क्या होता है, डिफरेंट पर्सन के अकॉर्डिंग डिफरेंट इसकी डेफिनेशन होती है। एक एग्रीकल्चरिस्ट या फिर जियोलॉजिस्ट, इनके अकॉर्डिंग सॉइल डिफरेंट होती है। वहीं अगर सिविल इंजीनियर की बात करें तो उसके अकॉर्डिंग सॉइल की डेफिनेशन डिफरेंट होती है। अब इसके बाद बात करेंगे डॉक्टर कार्ल तरजाकी की, जिन्हें फादर ऑफ soil mechanics बोलते हैं, और इन्होंने एक बुक पब्लिश की थी जिसका नाम था एडबाउ मैकेनिक्स 1925 में। अब देखिए इसके बाद एक मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कि जो स्टडी ऑफ सॉइल होता है उसको हम बोलते हैं पेडोजेनेसिस। स्टडी ऑफ सॉइल को क्या बोलते हैं, पेडोजेनेसिस, ठीक है। ये एक टर्म याद रखिए क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि स्टडी ऑफ सॉइल को क्या बोलते हैं, पेडोजेनेसिस बोलते हैं। फिर इसके बाद में हमने ऑफिशियल जो डेफिनेशन है वो हमें याद करनी है, वो देखी थी सॉइल की क्या होती है। फिर हमने देखा soil mechanics क्या होता है। इसके बाद में origin and formation of soil देखा, जिसमें हमें पता है वेदरिंग एक्शन से इसका फॉर्मेशन होता है। किसकी वेदरिंग होती है, रॉक्स की, जिसमें मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन या फिर फिजिकल बोलें। इसके अलावा केमिकल डिकम्पोजिशन होता है, दो तरह से फॉर्मेशन होता है। अब ये जो फॉर्मेशन होता है एक साइक्लिक प्रोसेस होता है, वो साइकिल हमने देखी थी, जिसमें सबसे पहले क्या होता है, वेदरिंग होती है, उसके बाद में ट्रांसपोर्टेशन होता है, फिर डिपोजिशन होता है, उसके बाद में अपहेवल होता है। अब देखिए फिजिकल डिसइंटीग्रेशन में टोटल 4 कैटेगरी थी, temperature changes, wedging action of ice, spreading of roots of plants और एब्रेजन। एब्रेजन सबसे मेन इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर ग्रेविटी, रनिंग वाटर, विंड आते हैं। इसके बाद में केमिकल डिकम्पोजिशन देखा, जिसमें hydration, carbonation, oxidation, solution, hydrolysis होता है। तो आज का लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है और अगले लेक्चर में हम देखेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ सॉइल क्या होती हैं और वो किस एरिया में पाई जाती हैं, हमारे इंडियन कॉन्टिनेंट में वो किस जगह पे पाई जाती हैं, ठीक है। तो अगर आज का लेक्चर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करना, वीडियो को भी लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और अगर कहीं भी कोई डाउट आया हो तो प्लीज़ उसे कमेंट कर देना। इसके अलावा और भी अगर किसी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट कर देना, उसमें मैं वीडियो बना दूंगा। So thank you for watching my video.